दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के बारे में कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का क्रेडिट कार्ड अप्लाई कैसे करें। दोस्तों, State Bank of India credit card के अप्लाई करने के प्रोसेस को पहले से इजी कर दिया है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने का प्रोसेस पहले थोड़ा टफ था। दोस्तों, अब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के क्रेडिट कार्ड तीन स्टेप में अप्लाई कर पाएंगे। इंस्टेंट आपको पता भी चल जाएगा कि आपको कार्ड मिलने वाला है या नहीं। तो दोस्तों, इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए सिबिल स्कोर अच्छी होनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि कैसे एप्लीकेशन प्रोसेस कंप्लीट करना है। तो दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करना होगा। दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस लिंक पे क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आएंगे और इस पेज पे आप देखेंगे कि यहाँ से तीन स्टेप में ये क्रेडिट कार्ड अप्लाई हो जाएगा। तो दोस्तों, इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए स्टार्ट अप्लाई जर्नी वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों आप अगले पेज पे आ जाएंगे और जब आप इस पेज पे आएंगे तो यहाँ भी तीन स्टेप दिखाएगा। पहले में स्टेप में है पर्सनल डिटेल, दूसरा में प्रोफेशनल डिटेल और तीसरा में केवाईसी डिटेल। दोस्तों, तीन स्टेप को फॉलो करके आपको इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करना होगा। तीन स्टेप को फॉलो करके आप इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों, पहले आपको पर्सनल डिटेल पे क्लिक करना होगा। दोस्तों, पर्सनल डिटेल में आपको यहाँ से पहले अपने फर्स्ट नाम को इंटर करना होगा, उसके बाद सेकंड नाम को और उसके बाद अपने मोबाइल नंबर को इंटर करना होगा। तो दोस्तों, यहाँ अपने फर्स्ट नाम, सेकंड नाम और मो-, अपने मोबाइल नंबर को इंटर करने के बाद नीचे में जो टर्म एंड कंडीशन होगा इस टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप जो मोबाइल नंबर दिए रहेंगे उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ इंटर ओटीपी में इंटर करेंगे और उसके बाद कंटिन्यू ओटीपी कंफर्म ओटीपी पे क्लिक कर देंगे। और दोस्तों, कंफर्म ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अपने पेन नंबर को इंटर करना होगा, अपने डेट ऑफ बर्थ को इंटर करना होगा और उसके बाद कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। और दोस्तों, कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ अपने मदर नेम को इंटर करना होगा, ईमेल आईडी को इंटर करना होगा और रेफरल कोड को इंटर कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। और उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। दोस्तों, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से इस पेज पे आ जाएंगे और यहाँ आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप सैलरीड पर्सन है या सेल्फ एम्प्लॉयड है या रिटायर्ड पर्सन है। तो दोस्तों, यहाँ से जॉब करते होंगे तो सैलरीड पर्सन को सेलेक्ट कर लेंगे या अगर सेल्फ एम्प्लॉयड होंगे तो सेल्फ एम्प्लॉयड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों, जो आप होंगे यहाँ से वो वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। और दोस्तों, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप थर्ड स्टेप पे आ जाएंगे, DigiLocker for instant KYC verification. तो दोस्तों, यहाँ से अपने केवाईसी को वेरिफिकेशन करने के लिए कंटिन्यू टू डिजी लॉकर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों, आपको यहाँ से इंटर आधार नंबर में अपने आधार नंबर को इंटर करना होगा और नीचे जो कैप्चा दिखा रहा है उस कैप्चा को इंटर करना होगा और उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज आएगा। नेक्स्ट पेज में आपको बताएगा कि you are providing your consent to share your DigiLocker document with SBI card. तो दोस्तों यहाँ से अलाउ और डेनी दो ऑप्शन आएगा, तो दोस्तों यहाँ से अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। तो दोस्तों अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप जो डिटेल इंटर किए रहेंगे उस डिटेल के बेस्ड पे आपके वेरिफिकेशन केवाईसी को वेरीफाई किया जाएगा और आपको देखा जाएगा कि कौन से क्रेडिट कार्ड आपको दिया जाए और आपके एड्रेस के बेस पे क्रेडिट कार्ड को प्रोवाइड किया जाएगा। और अगर आपको क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड नहीं किया जाएगा तो इस तरह लिख के आएगा, oops we have encountered a problem, please try after some time. तो दोस्तों यहाँ से हमको जो है क्रेडिट कार्ड नहीं दिया जा रहा है, हमने जो डेटा एंट्री करा था उसके बेस पे जो है क्रेडिट कार्ड जो है वेरीफाई नहीं किया जा रहा है। तो दोस्तों इसी तरह आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के क्रेडिट कार्ड लेने के लिए अपने डेटा को पहले एंटर करेंगे और दोस्तों आपके डेटा के बेस्ट पे आपको पहले बता दिया जाएगा कि क्रेडिट कार्ड दिया जाएगा या नहीं। अगर दिया जाएगा तो फिर से आपको यहाँ से आगे के और स्टेप को फॉलो करके अपने फॉर्म को फिलअप करना होगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों अगर अभी भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उस डाउट को हम क्लियर करेंगे।